नमस्कार किसान भाइयों, कोई भी एक किसान ऐसा नहीं होगा जिसको अपनी फसल का अच्छा उत्पादन नहीं चाहिए या फिर अच्छा मुनाफा नहीं चाहिए। सभी किसान भाई यह चाहते हैं कि हमें जो हमारी फसल है वह बहुत अच्छा उत्पादन दे और जो अंतिम रूप में जो हमारे पास मुनाफा आए वह भी बहुत अच्छा प्राप्त हो। इसके लिए हमारे को जो किसान भाई हैं उनको कुछ चीज़ों का ध्यान ज़रूर रखना चाहिए। आप देख रहे हैं Sourabh Kisaan और आज आप जानेंगे कि सात ऐसे कौन-कौन से पॉइंट हैं या बातें हैं जिनका अगर किसान ध्यान रखे तो उसकी जो आय है वह भी बहुत अच्छी हो सकती है या हम कह सकते हैं कि दुगुनी भी हो सकती है। अगर यह वीडियो आपको पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर भी करें और इस चैनल को subscribe ज़रूर करें। तो चलिए जानते हैं कि सात बातें कौन-कौन सी हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दरअसल जब भी अगर किसी भी किसान को अपनी जो खेत है उसकी पूरी तरह से परख नहीं है तो उस समय भी हमारे को जो उत्पादन है वह मन के मुताबिक नहीं मिलेगा। तो इसके लिए पहला पॉइंट आता है मिट्टी और पानी की जांच। मिट्टी और पानी की जांच अगर हम सही करवा देते हैं अब हमारे खेत की, तो भी हमारे को पूरा जो खेत है उसका पूरा खाका मिल जाता है कि किस तरह के जो तत्व है वह हमारी ज़मीन में ज़्यादा है और किस तरह के तत्व जो है हमारी ज़मीन में कम है और जो पानी है उसकी गुणवत्ता किस तरह की है। तो अगर हमारे को मिट्टी पानी की पूरी जानकारी हमारे पास होती है तो हम उस हिसाब से खाद की मात्रा का उपयोग करते हैं, जिससे हमारी जो बचत है पैसों की वह भी हो जाती है और साथ ही साथ जो हमारी फसल में जिस तत्व की या जो ज़मीन में जो कमी है वही हमारी फसल में हम अगर छिड़कें तो उससे भी हमारे को बहुत अच्छा फ़ायदा मिल जाता है। तो हमारे को सबसे पहले क्या करना है, मिट्टी और पानी की जांच करवानी है। मिट्टी और पानी की जांच के लिए आप हम आपके जो ज़िला है वहाँ पर कृषि विज्ञान केंद्र है वहाँ पर भी संपर्क कर सकते हैं और कृषि भवन हर ज़िले में होता है वहाँ पर भी जाकर आप संपर्क कर सकते हैं। दूसरा पॉइंट आता है अच्छी जुताई। गर्मियों के दिनों में या और जब भी हम फसल ले रहे हैं उससे पहले अगर अच्छी गहरी जुताई करते हैं खेत की तो भी हमारे को बहुत अच्छा मुनाफा मिलता है, क्योंकि जो फंज फंगस जो होती है वह गहरी जुताई करने के बाद बहुत कम अटैक करती है खेत में और अगर फंगस कम अटैक करेगी तो हमारी जो भी फसल है उसमें जो फंजीसाइड के स्प्रे करने पड़ते हैं वह बहुत कम करने पड़ेंगे। या आप कह सकते हैं कि जो कोई भी फसल होती है जो फंगस के अटैक के बाद एकदम से पीली पड़कर सूख जाती है वह समस्या भी नहीं आएगी।
तीसरा पॉइंट अगर हम बात करें अच्छी हमारे जो मुनाफा प्राप्त करने की जो एक दौड़ है उसमें, तो तीसरा पॉइंट आता है खाद या जो हमारा जो सन है या ढेंचा जिसकी हम बुआई करते हैं या जो मूंग उड़द दलहनी फसलें हो गई, उसकी जो अगर हम खेत में बुआई कर देते हैं और फिर बाद में जब अच्छी वो हाइट ले लेता है, उस समय अगर इनको हम रोटावेटर की सहायता से खेत में ही दबा देते हैं या कुचल देते हैं, जिससे क्या होता है कि खाद की पूरी भरपूर मात्रा हमारे खेत में हो जाती है। अगर देसी गोबर का खाद आपके पास उपलब्ध है तो तो कोई बात नहीं, अगर नहीं है तो आप ढेंचा की खेती या दलहनी फसल मूंग और उड़द की खेती करके भी जो खाद की पर्याप्त मात्रा है वह खेत में कर सकते हैं। तीसरा या चौथा पॉइंट की अगर हम बात करें तो एक से ज़्यादा सब्जियां लगानी चाहिए। अगर हम जैसे हमारे जो खेत है उसमें भिंडी लगा रहे हैं तो भिंडी के साथ हम जैसे ग्वार फली लगा सकते हैं या और भी जो फसलें होती है टमाटर, मिर्च, वो अगर साथ में लगाते हैं तो भी हमारे को फ़ायदा होता है। क्योंकि बहुत सी बार किसान भाई क्या करते हैं कि एक फसल लगा देते हैं और अगर उसका भाव नहीं मिलता है तो फिर जो अंतिम रूप में जो हमारे पास मुनाफा आता है वह बहुत कम आता है और या फिर जो हमारा मुनाफा है वह एक घाटे में बदल जाता है। अगर हम तीन चार फसलें एक साथ लगाते हैं तो उससे एक फसल अगर कमज़ोर भाव भी दे रही है तो दूसरी जो फसल है उसको कवर कर लेती है। इसी के साथ साथ क्लाइमेट का भी हम अगर ध्यान रखते हैं तो भी हमारे को अच्छा मुनाफा मिल जाता है, क्योंकि अगर हम कोई भी फसल लगा रहे हैं और वातावरण उसके अनुकूल नहीं है, हमारी जो हमारी जो जहाँ पर भी हम रहते हैं या जहाँ पर आपका खेत है, तो भी आपको जो मुनाफा है वह मन के मुताबिक नहीं मिल सकता है। तो क्लाइमेट का पूरा ध्यान रखें और सब्जियां जो लगा रहे हैं वह एक से ज़्यादा ज़रूर लगाएं। अब पांचवें पॉइंट की अगर हम बात करें तो उन्नत तकनीकों का फ़ायदा लें। जैसे उन्नत तकनीकों में हमने देखा है जैसे पॉली हाउस हो गया, ग्रीन हाउस हो गया या मल्चिंग विधि हो गई और ड्रिप सिस्टम हो गया, फव्वारा सिंचाई हो गई। तो अगर हम इनका समय समय पर या सही तरीके से यूज़ लेते हैं तो भी हमारे को बहुत अच्छा मुनाफा मिल जाता है। और तकनीक की बात इसलिए कर रहा हूँ कि अगर हमने खीरा ककड़ी पॉली हाउस में लगाकर जो बेमौसम होता है उस समय मार्केट में ले जा पाते हैं तो हमारे को भाव जस्ट दुगना मिल जाता है। तो इससे भी अगर कोई किसान भाई खेती करते हैं तो हम उनका जो जो मुनाफा है वह बहुत अच्छा मिल पाएगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को अब जो आपकी जो वीडियो है उस पर लाइक का जो बटन है उसको प्रेस ज़रूर कर दें और इस वीडियो को दूसरे किसान भाइयों तक पहुंचाने के लिए आप शेयर भी ज़रूर कर दें। छठवें पॉइंट की अगर हम बात करें तो हर बार उसी खेत में फसल ना लें। जैसे मिर्च की खेती हम कर रहे हैं तो हर बार वह मिर्च की फसल हम एक ही खेत में नहीं ले, इसका पूरा ध्यान रखें। जैसे हमने कोई भी कपास भी लगाया है तो वह भी हर बार एक ही खेत में नहीं लेना है, बदल बदल कर जगह में अगर हम लेते हैं तो हमारे को उत्पादन बहुत अच्छा मिलता है। क्योंकि अगर हम एक ही खेत में वह फसल लेते हैं तो बहुत सी बार क्या होता है कि जिसे फर्स्ट टाइम पे हमारे को जो उत्पादन मिला है उसका बहुत जैसे तीस परसेंट तक लगभग कम उत्पादन अगली बार मिलता है और वही अगर हम बदल कर लगा रहे हैं तो उत्पादन में गिरावट नहीं आती है। सातवां और अंतिम पॉइंट जो किसानों की खेती के लिए बहुत ज़रूरी है वह है किसी भी फसल की खेती से पहले उसके मार्केट भाव कब कब अच्छे रहते हैं उसकी जानकारी एकत्रित करके फिर खेती करें। जैसे हमने जैसे धनिया लगाया है और धनिया लगा तो दिया है पर जब मार्केट में बिल्कुल भाव बहुत कम है और हमारा जो धनिया की जो कटाई है वह भी बहुत महंगी पड़ रही है तो उस समय हमारे को भाव बहुत कम मिलेगा और जिससे आपको लगेगा कि यह तो खेती बहुत ही ख़राब हो गई है और आपका जो मुनाफा है वह घाटे में बदल जाएगा। इसी तरह अगर आप मिर्च की, टमाटर की, किसी की भी खेती कर रहे हैं तो आपको सही समय पता होना चाहिए कि जैसे टमाटर की खेती अगर हम बरसात के सीज़न में करते हैं तो उस समय अगर हम सही सूटेबल विधियों से अगर खेती कर पाते हैं तो उस समय भाव हमारे को बहुत अच्छा मिलता है। और भी अगर आपको जानना है कि कौन सी फसल का किस समय भाव अच्छा रहता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है और आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।